नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए अगर हम एडवांस क्लेम करते हैं तो इलनेस एडवांस रीजन का पैसा हमें कितने दिनों में मिलेगा। ये सवाल काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स का होता है। तो अगर आप भी इलनेस एडवांस रीजन के जरिए एडवांस क्लेम करना चाहते हैं या फिर आप इलनेस एडवांस रीजन के जरिए एडवांस क्लेम कर चुके हैं और अब आप इंतजार कर रहे हैं पैसे मिलने का, तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के जरिए मैं आपको इस सवाल का जवाब डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, अगर बात करें इस सवाल के बारे में कि इलनेस एडवांस रीजन का पैसा कितने दिनों में मिलेगा, तो इस बात पर निर्भर करता है कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए जो एडवांस क्लेम आपने किया है वो एडवांस क्लेम कितने दिनों में सेटल होगा, क्योंकि जितने दिन लगेंगे क्लेम सेटल होने में उतने ही दिन बाद आपको पैसा मिलेगा। इसलिए अब हमें ये जानना चाहिए कि इलनेस एडवांस रीजन के द्वारा किए गए एडवांस क्लेम कितने दिनों में सेटल होते हैं। तो देखिए, epfo का इस बारे में ये कहना है कि उनकी तरफ से किसी भी क्लेम को सेटल करने में 15 से 20 दिन का समय लगता है। लेकिन जब बात आती है इलनेस एडवांस रीजन के बारे में तो यहाँ थोड़ा सा केस बदल जाता है, क्योंकि इलनेस एडवांस रीजन के द्वारा किए गए एडवांस क्लेम जल्दी सेटल होंगे या देर से सेटल होंगे, ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप इलनेस एडवांस रीजन के जरिए अपने पीएफ अकाउंट से कितना पैसा निकालना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी कुछ समय पहले epfo ने इलनेस एडवांस रीजन को लेकर एक अपडेट किया था। अपडेट ये था कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए अगर कोई पीएफ मेंबर्स 1 लाख से कम का अमाउंट निकालने के लिए एडवांस क्लेम करता है तो उसके क्लेम को ऑटो सेटल किया जाएगा। यानी कि अगर आप इलनेस एडवांस रीजन के जरिए 1 लाख से कम का अमाउंट निकालने के लिए एडवांस क्लेम करेंगे तो आपके क्लेम को ऑटो क्लेम सेटल वाली प्रोसेस के जरिए जल्दी से जल्दी चेक करके सेटल कर दिया जाएगा। अब यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि ऑटो क्लेम सेटल वाली प्रोसेस में क्लेम 3 से 5 दिन के अंदर ही सेटल हो जाते हैं। लेकिन अगर आप इलनेस एडवांस रीजन के जरिए 1 लाख या उससे ज़्यादा का अमाउंट निकालने के लिए एडवांस क्लेम सबमिट करेंगे तो फिर आपके क्लेम को ऑटो सेटल नहीं किया जाएगा, फिर आपके क्लेम वही 15 से 20 दिन के अंदर ही सेटल होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जितने दिन लगते हैं क्लेम सेटल होने में उतने ही दिन बाद आपको पीएफ का पैसा मिलेगा। तो अगर आपका क्लेम ऑटो सेटल वाली प्रोसेस के जरिए ऑटो सेटल होगा तो आपका क्लेम सेटल होने के बाद 3 वर्किंग डे के अंदर अंदर आपका पैसा आपको मिल जाएगा। यानी कि आपका क्लेम 3 से 5 दिन के अंदर सेटल होगा और 3 दिन के बाद पीएफ का पैसा आपको मिल सकता है। वहीं अगर आपका क्लेम ऑटो सेटल वाली प्रोसेस से सेटल नहीं होता है तो फिर आपका क्लेम 15 से 20 दिन के अंदर सेटल होगा और क्लेम सेटल होने के बाद थ्री वर्किंग डे के अंदर अंदर पीएफ का पैसा आपको मिल जाएगा। यानी कि क्लेम सबमिट करने के बाद 25 दिन के अंदर अंदर पीएफ का पैसा आपको मिल सकता है। और ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई है, ये बातें मैंने आपको ऐसे ही नहीं बताई है, बल्कि मैंने इन बातों को खुद व्यक्तिगत अनुभव किया है। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।